मीठा खाने का मन कर रहा है और मार्केट कोई जाने वाला नहीं है तो आज हम आपको बताएँगे घर पर रखी हुई सामान से आप किस तरह से मिनटों में sweet डिश बनाकर रेडी कर सकती हैं और ये खाने में भी बहुत tasty और लाजवाब है। इसको बनाना बहुत आसान है दोस्तों। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी सूजी। सूजी चाहे मोटी हो चाहे पतली, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी। तो अगर चीनी आपको कम लगे तो आप चीनी बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ पर हम इसी के साथ में डाल देंगे सूखा पाउडर। सूखा पाउडर हम दो चम्मच लेंगे। आप चाहें तो एवरी डे ले लीजिए। तो हमने तो अमूल का लिया है, अमूल हमारे पास था तो हमने अमूल दूध का यूज़ किया है। और चीनी अभी हमारी कम लग रही है हमें, तो हम थोड़ी सी चीनी इसमें और ऐड कर देंगे। तो ये हमने एक चम्मच चीनी और ऐड कर दी है। अब ये टोटल हमारे दो चम्मच हो गए हैं। तो दो चम्मच हमने चीनी ले, ले ली है, दो चम्मच सूखा दूध लिया है और एक कटोरी हमने रवा लिया है। इसको हम अच्छे से मिला लेंगे, बहुत अच्छे से इसको मिलाएँगे। बिल्कुल इसमें गुठलियाँ नहीं आनी चाहिए दोस्तों। तो इसको हम पहले सूखा सूखा ही अच्छे से मिला लेंगे और उसके बाद हम इसमें दूध डालकर इसका बढ़िया सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो ये बैटर जो है हम दूध से तैयार करेंगे। दूध मिला करके हम इसको लगातार फेंटते जाएँगे, अच्छे से फेंटेंगे, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। तो आप देख लीजिए किस तरह से इसको फेंटना है। तो आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो ये हम लगातार इसको बराबर से फेंट लेंगे ताकि इतना हम बनाएँ कि ये उठाने में चम्मच पे आ सके। तो इस तरह से हम चला चला के इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हम मिक्स करने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको ढककर रख देंगे। जब हम ढककर रखेंगे तो ये सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी और एक बढ़िया सा बैटर बनकर हमारा रेडी हो जाएगा। तो ये हमने मिक्स कर लिया है और अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे। पाँच से छः मिनट के बाद हम इस ढक्कन को हटाएँगे और हटाने के बाद फिर से हम देखेंगे तो ये हमारा बैटर जो बनकर हमने तैयार किया था बना करके, तो ये गाढ़ा हो चुका है। तो इसमें अभी थोड़ा सा हम दूध और डालेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे बेकिंग सोडा। इसी टाइम पे हमें बेकिंग सोडा डालना रहेगा। पहले हम बेकिंग सोडा नहीं डालते हैं। अगर आप बेकिंग सोडा डालेंगे तो ये बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बनेंगी। तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद हम इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दूध डाल करके हम इसको चलाते जाएँगे। चलाने के बाद हम इस बैटर का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हम इसको जब हम बेकिंग सोडा डाल देते हैं तो उसके बाद हम इसको ज़्यादा देर तक नहीं रख सकते, तुरंत ही हमको इसकी टिकिया बनानी रहेंगी। तो अभी हम इसको फेंट रहे हैं। तो ये बैटर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं, बच्चों को भी ये बहुत पसंद है आएंगी, चाहे बच्चे खाएं या बड़े खाएं, सबको ये बहुत पसंद आती हैं। और अब हम पैन ले लेंगे और पैन में हम घी लगा देंगे। आप चाहें तो इसमें रिफाइंड भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरह से हम देसी घी लगा रहे हैं। आप चाहें तो कुछ भी ना लगाएं, तब भी आपकी ये जो आपकी गोल गोल टिक्कियाँ बनाएंगे ये ऐसे भी पक जाएंगी, लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ा सा देसी घी लगा दिया है। आप बिना घी लगाए भी इसको बना सकती हैं। तो एक एक करके हम चम्मच की मदद से गोल गोल टिक्कियाँ बना बना कर इसी तरह से डालते जाएंगे और सारी टिक्कियाँ हम डाल देंगे। ये जितना भी बैटर हमारा है ये सारी हम टिक्कियाँ ही तैयार करेंगे। तो बहुत छोटी छोटी सी हम टिक्कियाँ बनाएंगे और ये टिक्कियाँ हमारी बहुत जल्दी पक भी जाएंगी, बहुत आसानी से पक जाती हैं। वैसे इनको जब हम खाते हैं तो इसका स्वाद हमको बिल्कुल रसमलाई की तरह इसका स्वाद लगता है। आप लोग देख सकते हैं ये बहुत ही आराम से पलट जाती हैं और दो से तीन मिनट के बाद आप इसको पलट दीजिए। बहुत अच्छे से ये पक जाती हैं, फूल आती हैं इसमें फूल आप देख रहे हैं ये सारी टिक्कियाँ हमारी फूल चुकी हैं, क्योंकि इसमें हमने बेकिंग सोडा डाला है, इसीलिए ये ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम बनेंगी। तो ये एक एक करके हम सारी टिक्कियाँ पलट लेंगे और पलट कर हम इनको पकाते जाएंगे। लगभग हमने सारी टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर ली है और अब हमें लेना होगा दूध। तो यहाँ पर हम दूध रख देंगे। एक बर्तन में हम गैस पे दूध रखेंगे और दूध को हम पका लेंगे। दूध को हमें गाढ़ा गाढ़ा पकाना है और यहाँ पर हम दो से तीन चम्मच चीनी भी डाल देंगे। आप जितना मीठा पसंद करते हैं उतना आप चीनी इसमें डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो दूध को हम बिल्कुल धीरे आंच पे ही पकाएंगे। अगर आपके पास केसर के धागे हैं तो आप केसर डाल सकते हैं दूध में। मेरे पास केसर नहीं है तो यहाँ पर हम food कलर का यूज़ कर रहे हैं। येलो कलर हमने डाल दिया है थोड़ा सा। तो आप भी इसमें कलर लाने के लिए चाहे तो food कलर डाल दीजिए, चाहे तो केसर के धागे डाल दीजिए। तो कलर हमारा थोड़ा कम लग रहा था, अभी हमारे दूध में कलर नहीं आया है, दोबारा हमने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है। तो अब हमारा जो दूध है वो हल्का येलो कलर में बदल गया है। और इसको हम गाढ़ा गाढ़ा पकाएँगे, गाढ़ा जल्दी गाढ़ा हो जाए तो इसके लिए हम यहाँ पर दूध डाल देंगे सूखा वाला अमूल दूध जो मैंने उधर बैटर में ऐड किया था दो चम्मच, वही दूध हम इसमें भी दो चम्मच ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसमें लम्स ना पड़ने पाए क्योंकि इसमें गुठलियाँ बहुत जल्दी बनती हैं तो हम इसको लगातार चलाते जाएँगे और गैस का फ्लेम हम तेज़ ही रखेंगे ताकि हमारा दूध जल्दी से गाढ़ा हो जाए। तो ये दूध भी हमारा थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। अब हम दो बादाम ले लेंगे और इसको बिल्कुल पतला पतला घिस के इसे दूध में ही डाल देंगे और डालने के बाद हम इसको अभी और थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। बादाम जब आप दूध में घिस के पकाएँगी तो बहुत अच्छा दूध का स्वाद भी हो जाता है और आपकी जो sweet डिश बनकर रेडी होगी वो भी खाने में बहुत ज़्यादा tasty बनेगी। तो यहाँ पर हमने ज़्यादा बादाम नहीं लिए हैं, दो बादाम लिए हैं। आप चाहें तो इससे ज़्यादा बादाम भी डाल सकते हैं। अगर आपको बादाम ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर दीजिए। अगर आपको कोई और ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप वो भी यहाँ पर ऐड कर सकती हैं, लेकिन छोटा छोटा टुकड़े में ही आप ड्राई फ्रूट को यहाँ पर ऐड करें। तो आप लोग देख सकते हैं कि दूध हमारा थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से गाढ़ा नहीं हुआ है। अभी थोड़ी देर हम इसको और पकाएँगे। लगभग 15 से 20 मिनट लगता है हमको दूध को गाढ़ा करने में। तो यहाँ पर हमने आधा लीटर दूध लिया था और दूध हमारा अब पूरी तरह से तैयार है। तो ये देखिए हमारी ये इतनी टिकिया बनकर रेडी हुई हैं एक कटोरी सूजी में। तो आप लोग देख सकते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनकर रेडी हुई हैं। ये बहुत ही मुलायम लगती हैं, खाने में बहुत tasty लाजवाब लगती हैं एकदम। तो अब हम इसमें एक एक करके निकाल लेंगे। ये हमारा केक पैन है जिसमें हम केक बनाते हैं। इसी में हम ये अपनी सारी टिक्कियाँ निकाल देंगे। आप इनको रसमलाई का नाम भी दे सकते हैं क्योंकि ये खाने में बिल्कुल रसमलाई की तरह लगेंगी। थोड़ी देर के बाद ये फूल भी जाती हैं। तो इसमें हम जो हमारा दूध है, गरम दूध ही हम इसमें डालेंगे ताकि हमारी ये जो टिकियाँ हैं अच्छे से फूल जाएँगी गरम दूध में, क्योंकि हमने पहले टिकिया बना ली है तो ये ठंडी हो चुकी थी, तो इसलिए हम इसमें गरम गरम दूध डाल रहे हैं। तो गरम दूध में जब आप डाल देंगे तो पाँच से दस मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बनकर तैयार होंगी और उसी में हम ऊपर से कटा हुआ बादाम डाल देंगे तो ये हमारी sweet डिश बनकर रेडी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इसको एक बार खाइएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा, ये आपको बहुत टेस्टी लगेगी, बहुत टेस्टी और लाजवाब लगेगी। अगर आप इसमें मैदा मिलाना चाहते हैं तो थोड़ा सा मैदा भी ऐड कर लीजिएगा तो ये और भी सॉफ्ट बनेंगी।